अपने bathroom को अगर एक मॉडर्न और ट्रेंडी लुक देना चाहते हो तो ये वीडियो देख लो। भले नया bathroom बना रहे हो या पुराना है तो 10 चीजें ऐसी बताऊंगा जो सस्ती भी होंगी, अच्छी भी होंगी और ट्रेंड के साथ चल रही होंगी 2024 में। सबसे पहली चीज ही क्या है, जो आपका फ्लोर होगा उसमें प्रॉपर सी स्लोप देनी है। स्लोप बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अगर bathroom में स्मेल रहेगी, वो भले कितना ट्रेंडी लुक दे रहा होगा, वो अच्छा नहीं लगता है। तो आपको जो ड्रेन यूज करना है, जो स्लैब इनबिल्ट ड्रेन्स आते हैं आजकल, तो उसके साथ आपको जाना। जैसे ये सामने देख रहे हो, ये ड्रेन जो होता है ये मतलब नीचे रहता है, आपकी टाइल का जो कलर होगा, टाइल इसके ऊपर आ जाएगी और ये ड्रेन नीचे बिठाया जाता है। तो इससे क्या होता है, पानी की स्लोप बहुत अच्छी रहती है, इसमें पानी भी एकदम से अंदर चला जाएगा और आपकी जो जालियाँ ट्रेंड ट्रेडिशनल जालियाँ होती थी, वो जालियाँ बहुत ख़राब लगती हैं किसी अगर ट्रेंडी bathroom में यूज़ करोगे। तो आप इसको यूज़ करते हो तो आपका एक तो प्रॉपर ड्रेनेज भी अच्छी रहेगी और देखने में बहुत सुंदर ये लगता है। दूसरी चीज होती है हमारी टाइल। टाइल में काफी ज्यादा रेशे नहीं होने चाहिए। रेशे क्या हो गए, जो पैटर्न से होते हैं ना, मतलब टाइल के ऊपर इतने ज्यादा पैटर्न या ज्यादा ही डार्क कलर्स, ये कभी भी आपको अपने bathroom में लगाने हैं। तो आपको करना क्या है, जितने ज्यादा प्लेन कलर्स रहेंगे, जैसे वाइट हो गया, प्योर वाइट रहता है, प्योर वाइट लगाओ जिसमें ग्रे कलर के रेशे हों, जहां ब्लैक जिसमें कॉफी कलर का शेड हो, मतलब ब्लैक में भी जा सकते हो। दो ऑप्शन होते हैं, एक डार्क ब्लैक में जाओ या व्हाइट में जाओ या ग्रेइश कलर में रखो। जितना प्लेन कलर रखोगे उतना ज्यादा वो अच्छा लगता है। जैसे प्लेन कलर bathroom का रहेगा, जो हमारी एसेसरीज होंगी उनके साथ हम प्ले कर सकते हैं। विट्रीफाइड टाइल के साथ जाना है तब जब आपको व्हाइट कलर लगाना है, मतलब आपको शाइन दिखानी है। और आजकल तो ट्रेंड है मैट फिनिश का, अगर आप ब्लैक जाते हो, ग्रे जाते हो, तो ऐसे में जब मैट फिनिश रहता है तो वो बहुत अच्छी लुक देता है। जैसे ये सामने जो पिक्स देख रहे हो, टाइल देख रहे हो, ये बहुत अच्छी लुक देगा। तो टाइल आपको हमेशा बिग साइज लगवानी है और पेपर जॉइंट, पेपर जॉइंट क्या होगा, आपके जॉइंट से ज़्यादा दिखने नहीं चाहिए, तो वो बहुत अच्छी टाइल दिखती है। जो छोटे छोटे पीसीज रहते हैं या छोटी टाइल लगवाते हो bathroom में, वो लुक को ख़राब कर सकती है। तो ये चीज़ भी ध्यान रखनी है, टाइल के साथ अच्छे से प्ले करना है। हमारा मिरर, हमारा जो मिरर होता है उसी पे हमारे bathroom का लुक डिपेंड होता है। पहले क्या करते थे लोग, छोटा सा मिरर लगा दिया, भले वो रेक्टेंगुलर शेप का है या स्क्वायर शेप का है, तो उसको अभी अलविदा कह दो, वो कभी नहीं आपको अपने bathroom में यूज करना है। Bathroom में हमेशा आपको क्या करना है, सर्कुलर शेप का जब आप मिरर यूज करते हो वो बहुत अच्छा लुक देता है। अगर आपको सर्कुलर नहीं पसंद है तो आप जा सकते हो रेक्टेंगुलर के साथ, लेकिन उसका साइज छोटा नहीं होना चाहिए। उसका साइज हो गया पाँच बाई दो का या छः बाई ढाई का, तो बड़े साइज का मिरर अगर bathroom में रहता है या सर्कुलर शेप में रहता है तो वो बहुत अच्छी लुक देता है, एक ट्रेंडी लुक आपके bathroom को देता है। बाकी अगर हम बात करें जो सर्कुलर मिरर रहता है, अगर छोटा से छोटा आपको दो फीट का या 600 सौ mm का लगाना ही लगाना है तो उसका जो हमें प्राइस पड़ जाता है 1200 से 2000 का पड़ जाता है। जैसे ये सामने जो सर्कुलर शेप का मिरर देख रहे हो आप, ये कितना है, 600 mm है और ये 2000 की रेंज में है, तो बहुत अच्छा ट्रेंडी लुक आपके bathroom को दे देगा। नहीं तो पिक्स आप देख रहे हो, बड़े रेक्टेंगुलर साइज के जो मिरर है वो एक एनहेंस कर रहे हैं आपके bathroom की लुक को। ये होगा मिरर के साथ हमेशा आपको प्ले करना ही करना है अगर आपको अपना bathroom ट्रेंडी लुक के साथ दिखाना है। अगली चीज आपको क्या करनी है, हम क्या करते हैं, जो हमारे टैप रहते हैं वो क्या होते हैं, मोस्टली क्रोम कलर के, सिल्वर कलर के आप लोग देखते हो, लेकिन अगर आपको एक अच्छी लुक देनी है, हमारा बैकग्राउंड हो गया टाइल की वजह से प्लेन, भले वो ग्रे है वाइट है जो भी है, तो हमें क्या करना है, जो हमारे टैप है नलके हैं वो आजकल कलरफुल आ गए, कलरफुल यूज करो, गोल्डन हो गया, रोज गोल्ड हो गया, ब्लैक हो गया, बहुत सुंदर दिखते हैं। अगर आपने व्हाइट टाइल लगवाई है अपने bathroom में, तो अगर आप बैकग्राउंड हमारा व्हाइट हो गया तो हमारे टैप अगर ब्लैक रहेंगे या रोज गोल्ड रहेंगे, बहुत अच्छी लुक निखर के आएगी। अगर हमारा बैकग्राउंड जो टाइल है वो ग्रेइश कलर है या दूसरा ब्राउन कलर है, तो उसमें हम गोल्डन यूज करते हैं जब, तो एक अलग ही लुक निकल के आती है। तो आपको टैप के साथ थोड़ा प्ले करना है, क्रोम की जगह आप एक दो टैप, वॉश बेसिन का टैप हो गया जो, तो उसको आप गोल्डन ले सकते हो, ब्रोंज ले सकते हो, थोड़ा कॉस्टली रहता है, लेकिन अगर बजट का कोई इशू नहीं है तो अगर ये यूज करते हो तो बहुत ज्यादा अच्छा सुंदर दिखता है वो। अगली चीज है हमारी वैनिटी। वैनिटी तो हम मतलब काफी सालों से यूज करते आ रहे हैं। इसमें नया ट्रेंड क्या है, इसमें नया ट्रेंड ये है कि आपको कभी भी जो पुराने जमाने की पूरी वैनिटी रहती थी वो कभी यूज नहीं करनी। आजकल ट्रेंड है फ्लोटिंग वैनिटी का, पहले भी ट्रेंड था फ्लोटिंग वैनिटी का, लेकिन आजकल फिर से वो आ गया। आपको ढाई दो ढाई फीट तक वो फ्लोटिंग वैनिटी रखनी है, नीचे से खाली रखनी है। उससे क्या होगा, आपका bathroom काफी बड़ा भी दिखेगा और एक नया ट्रेंड, एक नई लुक भी आपके bathroom को देता है। हमेशा याद रखना, जब भी ये आप लगवाओगे बोर्ड ऐसा यूज करना जो वाटरप्रूफ हो, नहीं तो बाद में दिक्कत आती है। और कुछ डिजाइन आप सामने देख रहे हो, इनसे आइडिया ले सकते हो। आप डब्ल्यूपीसी का बना सकते हो, बोर्ड का बना सकते हो, पीवीसी के आते हैं, तो ये सब आप वैनिटी बनाते हो अगर, तो ये अच्छी लुक आपके bathroom को दे देती है। अगली चीज आपको क्या करनी है, जो पार्टीशन, मतलब आपका एक तो चीज ध्यान रखना, जो आपका वेट एरिया है और ड्राई एरिया हमेशा अलग रखना। और लोग मोस्टली इंडिया में गलती करते हैं, सेम रख देते हैं। तो जो आपका वेट एरिया रहेगा वो बिल्कुल पीछे रहना चाहिए और ड्राई एरिया आपका सामने रहेगा। जैसे भी आपको पॉसिबल है वैसे रख सकते हो, लेकिन दोनों अलग अलग होना चाहिए। वेट ड्राई एरिया क्या हो गया, आपका जो नहाने का एरिया है तो वो आपका अलग रहना चाहिए। बाकी जो आपकी सीट है या वॉश बेसिन है वो अलग रहना चाहिए। जब वो अलग रहेगा तो सुंदर भी दिखता है और बीच में उसके आपको क्या करना है, पार्टीशन गिलास बिठाना है। टफन ग्लास बिठाओ स्टेनलेस वाला। एक दिक्कत रहती है कि स्टेन आ जाते हैं, आपको हमेशा स्टेनलेस वाला टफन ग्लास लेना है। आठ से दस एम mm का हो, बहुत अच्छा लगता है। और साथ में आप इसकी फ्रेमिंग कर सकते हो। फ्रेमिंग आप इसमें गोल्डन जा सकते हो, ब्रॉन्ज जा सकते हो, ब्लैक जा सकते हो, तो वो भी एक अलग ही लुक आपके bathroom को देता है। तो पार्टीशन वॉल अगर आप बिठाते हो तो बहुत अच्छा दिखता है। नेक्स्ट चीज आपको क्या करनी है, अगर आपने bathroom को ट्रेंडी लुक देनी है, bathroom की शेल्फ्स। कोई ध्यान नहीं देता, कोई bathroom की शेल्फ नहीं आते। लोग, लोग बोलते हैं कि bathroom में क्या शेल्फ करनी है, तो शेल्फ bathroom में रहेंगी। जो भी आपका मटेरियल रहता है, जैसे शैम्पू हो गया, जो एक्स्ट्रा आइटम्स रहती हैं, वो आप शेल्फ पे कर सकते हो। अभी आप अभी बोलोगे कि सर शेल्फ कहाँ बना सकते हैं, शेल्फ का सबसे बेस्ट ऑप्शन है जो आपकी सीट है। सीट के ऊपर अगर शेल्फ रहती है, एक तो वो लुक बहुत अच्छी दिखती है, जैसे आप सामने पिक देख रहे हो कितना अच्छा सुंदर वो दिख रहा है। तो उस शेल्फ में आप डेकोरेटिव एसेसरीज भी रख सकते हो। दूसरा आपका ऊपर जो कपाट होगा वो बंद भी हो जाएगा, तो वो एक अच्छी लुक आपके bathroom को देगा। तो मेरे ख्याल में bathroom शेल्फ सबको अपने bathroom में बनानी चाहिए, जो अभी इस समय अपना bathroom कंस्ट्रक्ट करा रहे हैं या ट्रेंडी लुक देना चाहते हैं। अगली चीज आपको क्या करनी है, आपको bathroom को ट्रेंडी दिखाना तो आपको वॉल माउंटेड के साथ जाना पड़ेगा। ऐसे तो ऑप्शन आजकल बहुत आ गया वन पीस में भी, लेकिन वॉल माउंटेड जो है वो एक अपना ही लुक लेके आती है। एक उसका फायदा ये है कि उसकी क्लीनिंग अच्छी हो जाती है और उसमें कलर्स भी काफ़ी ज़्यादा आपको मिल जाएंगे। तो आप वॉल माउंटेड सीट के साथ हमेशा जाना। नेक्स्ट चीज़ आपको क्या करनी है, अपने bathroom में ग्रीनरी ज़रूर ऐड करनी है। ग्रीनरी क्या होगी, आर्टिफिशियल आप प्लांट्स, आप छोटे छोटे प्लांट्स भी यूज़ कर सकते हो, भले आप लाइव प्लांट bathroom में रखो। एक तो वो आ, मतलब आपकी जो भी टाइल होगी, भले वो वाइट है, भले कोई कोई भी कलर है, उसको एनहेंस करती है और ग्रीन कलर जब के कहीं जुड़ता है तो वो ब्यूटी और ज़्यादा देता है। तो आपको अपने bathroom में लाइव या आर्टिफिशियल प्लांट ज़रूर रखने हैं। अगली चीज़ जो आपको करनी है, जब हमने टाइल वाइट यूज यूज़ की थी या ग्रे यूज़ की थी, बैकग्राउंड हमारा प्लेन था, तो अभी हमें क्या करनी है, एसेसरीज उसमें ऐड करनी है। वो आप कलरफुल कर सकते हो, जैसे गोल्डन में या रोज गोल्ड में, तो या ब्लैक में। तो ये आपके जो bathroom को एक अलग सी लुक ये भी देती हैं, क्योंकि जब भी कोई bathroom में आएगा काफ़ी नज़र इन आइटम पे पड़ती है, तो ये लुक एनहेंस करती है। मेन चीज़ होती है हमारा जो मिरर हो गया या पार्टीशन वॉल हो गई। और इम्पोर्टेंट चीज़ होती है जो हमारे bathroom की लुक को और ज़्यादा इन्हेंस करती है, वो होता है हमारा गीज़र। गीज़र पे कोई ध्यान नहीं देता है। जब भी आपको अपना गीज़र चूज़ करना है तो ऐसा पुराना ट्रेंडी लुक का आपको कभी नहीं यूज़ करना है। आजकल काफ़ी ट्रेंड आ चुके हैं, आप सर्कुलर में ले सकते हो और हमेशा उसको अपनी टाइल के साथ मैच करना है। कभी भी उसका कलर ऐसा नहीं लेना कि जो आपके टाइल से अलग हो। डायरेक्ट टाइल को छोड़ के जिस पे नज़र पड़े वो थोड़ा ट्रेंडी होना चाहिए। तो हमेशा आपको लुक का ध्यान रखना है कि आपकी जो लुक रहे वो टाइल के साथ मैच कर ले, जो उसका कलर रहे। भले वो आजकल स्केयर शेप में आपको मिल जाएंगे, रेक्टेंगुलर में मिल जाएंगे, भले आप सर्कुलर में लो, लेकिन ट्रेंडी साथ लेना। बाकी bathroom में आप वो स्टीम शॉवर यूज़ कर सकते हो। कॉस्टली आइटम काफ़ी आ गई हैं आजकल ट्रेंडी और साथ ही साथ जो आपकी लाइट्स रहेंगी, लाइट में कंजूसी नहीं करनी है। जितनी ज़्यादा लाइट आप bathroom में दे सकते हो, उतनी अच्छा bathroom आपका दिखता है। थोड़ा बहुत वार्म वाइट ऐड कर लीजिए, थोड़ा वाइट रखिए तो बहुत अच्छा लुक निकल के आएगा।